बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इस लेक्चर के अंदर हम जो चीज़ देखने वाले हैं that is related to inverse of matrices. Matrix के बारे में या मैट्रिक्स के बारे में हमने रिसेंटली बहुत डिटेल में पढ़ा है और डिफरेंट किस्म की टाइप्स भी हमने देखी हैं matrices की, जिसको एक हो तो मैट्रिक्स बोलते हैं, ज़्यादा हो तो matrices बोलते हैं। अब उनके इन्वर्सेस क्या होते हैं और कहाँ पे ज़रूरी होते हैं, कौन कौन सी चीज़ें इन्वर्सेस से हम सीखते हैं, उसके बारे में हम अब बात करने वाले हैं। मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ and here you can see कि इनवर्स ऑफ अ मैट्रिक्स होता क्या है। पहले तो हम ये देखते हैं कि मैट्रिक्स के अंदर जब कोई भी इस तरीके से हमारे पास एक मैट्रिक्स बनता है, से फॉर एग्जांपल मैं टू बाय टू का एक मैट्रिक्स बनाता हूँ जिसमें वैल्यूज़ कुछ इस तरीके से हैं, ठीक है। तो ये मेरे पास टू बाय टू का एक मैट्रिक्स है। इसी को हम स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स भी बोलते हैं, स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स। स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स क्यों? क्योंकि ये बेसिकली टू बाई टू का है जिसमें दो हमारे पास रोज हैं और दो ही कॉलम्स हैं, ठीक है। सो इस वजह से हम इसे स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स बोलते हैं। अब इनवर्स ऑफ मैट्रिक्स क्या होगा उसको हम देखते हैं। मैं आपको पहले समझा देता हूं कि अगर इस मैट्रिक्स का नाम है ए वन टू थ्री फोर, इसका जो इनवर्स होगा इसको हम शो करते हैं ए की पावर माइनस वन से, ठीक है। और कहा यह जाता है कि एक मैट्रिक्स का इनवर्स ये होता है कि अगर आप उसको अपने मैट्रिक्स के साथ मल्टीप्लाई करें, यानी कि A multiplied by A matrix, तो ये एक आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें देता है, ठीक है, आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमें देता है। अब आइडेंटिटी मैट्रिक्स क्या होता है आप में से काफ़ी लोगों को पता है, अगर नहीं पता तो प्लीज़ मुझे बताएं तो मैं इसको आपको और भी एक्सप्लेन कर देता हूं कि आइडेंटिटी मैट्रिक्स हमारे पास क्या होता है। जी जी आइडेंटिटी मैट्रिक्स की कोई एग्जांपल आपके सामने हो? हमने पिछले लेक्चर्स के अंदर भी देखा था।
चलें मैं आपको दोबारा बता देता हूँ आइडेंटिटी Matrix हमारे पास क्या होता है। से फॉर एग्जांपल मेरे पास एक Matrix है जिसका नाम है आई। हमारे पास इस Matrix के अंदर ये जो एक लाइन है ना, यहाँ पे सारे वन होंगे, ठीक है, और जो बाकी चीज़ें हैं वो सारी की सारी हमारे पास क्या होंगी, ज़ीरो होंगी। अब आइडेंटिटी Matrix की अगर आप एग्जांपल्स देखें इंटरनेट के ऊपर तो आपको बेतहाशा एग्जांपल्स इसकी मिल जाती हैं, but in small detail identity Matrix क्या होगा, अगर ये मेरे पास टू बाई टू का एक Matrix है तो ये हमारे पास एक आइडेंटिटी Matrix है, ठीक है। थ्री बाई थ्री का है तो ये हमारे पास एक आइडेंटिटी Matrix है, राइट। तो ये हमारे पास आइडेंटिटी Matrix है। अब इनवर्स क्या है और आइडेंटिटी हमारे पास किस तरीके से आता है, इसको पहले देखते हैं, फिर हम आगे मूव करते हैं। अब मैंने आपको एक बात बताई, मैं बड़े सुकून के साथ आज आपको लेक्चर देना है। रीज़न ये है कि आपको समझ आए कि चीज़ें किस तरीके से चलती हैं। अगर हम किसी एक Matrix को उसके इनवर्स के साथ हम मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास क्या आता है, आइडेंटिटी Matrix. अब आइडेंटिटी Matrix की जो हमारे पास तीन किस्म की चीज़ें होती हैं, एक होता है आई टू अगर हमारे पास है तो ये टू बाई टू का आइडेंटिटी Matrix है, ठीक है। अगर इसी को I three लिखा जाए तो ये थ्री बाई थ्री का आइडेंटिटी Matrix है, राइट। और अगर इसी को आई फोर लिखा जाए तो ये फोर बाय फोर का आइडेंटिटी Matrix है। सही हो गया। तो इसका मतलब ये है कि आइडेंटिटी Matrix को जब हम बताते हैं तो उसके स्क्वायर्ड Matrix की बेस पे बताते हैं, यानी कि टू बाई टू का है ये भी, ये थ्री बाई थ्री का है, ये फोर बाई फोर का है। इसी तरीके से जब भी आपके पास डिफरेंट किस्म के matrices आएंगे आप उनके बेस पे आइडेंटिटी Matrix को शो कर सकते हैं। अब होता क्या है, जब हमारे पास कोई भी एक Matrix आता है, हम जब उसका इनवर्स लेते हैं तो वो आइडेंटिटी Matrix में क्लिप, अ, जो है वो कन्वर्ट हो जाता है। अब हम देखते हैं कि किस तरीके से हम इनवर्स को कैलकुलेट करते हैं, ठीक है। हमारे पास एक है Matrix, उस Matrix को हम बोलते हैं ए, और इस Matrix के अंदर जो हमारे पास एलिमेंट्स हैं वो हैं फोर, सेवन, टू एंड सिक्स। ये हमारे पास इसके एलिमेंट्स हैं। हमने इसका इनवर्स फाइंड आउट करना है। हमने इसका क्या फाइंड आउट करना है, इनवर्स। तो पहली बात तो ये कि ये इनवर्स हमने इसका फाइंड आउट करना है, वो क्या होगा उसको हम देखते हैं, फिर हम उसको वेरीफाई भी करेंगे। तो हम सबसे पहले क्या करेंगे, हमने जो पहली चीज है, अगर इसका हमारे पास पहला स्टेप जो होगा इसका डिटर्मिनेंट देखते हैं, determinant of A, for example ये है ए का डिटर्मिनेंट, और डिटर्मिनेंट किस तरीके से हमारे पास आता है, बाय द वे डिटर्मिनेंट को हम इस तरीके से भी लिखते हैं और इस तरीके से भी, हम इसको डी ई टी और इसके अंदर ए मैट्रिक्स, ये दोनों तरीकों से डिटर्मिनेंट लिखा जाता है। सबसे पहले इसका डिटर्मिनेंट लेंगे जो है four by six minus two by seven, जो कल भी हमने देखा था, ठीक है। मतलब इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके, इसको इसके साथ मल्टीप्लाई करके दोनों में से डिफरेंस हमने फाइंड आउट करना होता है। फोर बाई सिक्स हमारे पास हो गया, कितना हो गया जनाब, ट्वेंटी फोर माइनस फोर्टीन, ये हमारे पास टेन आ गया, तो डिटर्मिनेंट आ गया हमारे पास टेन। अब सेकंड काम हमने क्या करना है इनवर्स को फाइंड आउट करने के लिए, बेसिकली हमने दूसरे पे स्वैप करने हैं elements of the main diagonal, swap the elements of main diagonal. वो कैसे करेंगे, अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास जो एलिमेंट्स हैं, फॉर एग्जांपल यहाँ पे छः को चार के साथ स्वैप कर देंगे, बाकी वैसा ही रहेगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे स्वैप करता हूँ, छः यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, और सात यहाँ पे वैसे ही रहेगा, दो भी वैसे ही रहेगा, और यहाँ पे आ जाएगा चार। तो हमने मेन डायगोनल, मेन डायगोनल क्या है हमारे पास, एक ये वाला डायगोनल है, ठीक है, मतलब छः और चार, और एक दूसरा डायगोनल है which is coming like this, ठीक है। तो हम इस डायगोनल को स्वैप कर देंगे। सेकंड स्टेप ये हो गया हमारा। थर्ड क्या होगा, हम इन दोनों के साइन चेंज करेंगे। Number three is change the signs of, इसको बोलते हैं off diagonal, off diagonal elements, यानी कि जो मेन डायगोनल है उनको स्वैप करना है और ऑफ डायगोनल जो है इनके नेगेटिव साइंस, यानी कि पॉजिटिव हैं तो नेगेटिव, नेगेटिव होंगे तो पॉजिटिव हो जाएंगे। तो इसको हम कैसे लिखते हैं जनाब, अब, अब हमारे पास वही चीज़ है, छः यहाँ पे आ जाएगा सात, यहाँ पे दो, यहाँ पे चार, इनके साथ आ जाएगा माइनस, ठीक है, हमारे पास ये हो गया। अब हमने क्या करना है, हमने divide the each, divide the each element by A का जो डिटर्मिनेंट है उसके साथ, या डिटर्मिनेंट, डिटर्मिनेंट के साथ हम हर एक एलिमेंट को डिवाइड करने वाले हैं। अब उसको करते हैं, हमारे पास जो डिटर्मिनेंट आएगा उसके साथ अगर डिवाइड करते हैं तो कुछ इस तरीके से हमारे पास बनता है। ए इनवर्स, अब देखिएगा इक्वेशन पूरी आप गौर से देखिएगा, A inverse is equal to one over ten, यानी कि जब डिवाइड का मतलब यही होता है ना, वन ओवर टेन करके यहां पे आपके पास इसका जो मैट्रिक्स है आप उसको लिख सकते हैं, और वो क्या आएगा हमारे पास six minus seven minus two and four. जब हम डिवाइड करते हैं तो बेसिकली हर एलिमेंट जो है इसके ऊपर डिवाइड होगा। अब छः को दस पे करेंगे तो हमारे पास आता है पॉइंट सिक्स, अगर हम सेवन को टेन पे करेंगे तो माइनस पॉइंट सेवन, हम माइनस टू को दस पे करेंगे तो ये हमारे पास पॉइंट ज़ीरो टू माइनस में आ जाएगा, और अगर हम फोर को टेन पे करेंगे तो ये पॉइंट फोर आ जाएगा। तो बेसिकली इनवर्स क्या होगा, हमारे पास इनवर्स ये है कि ए को जब उसके डिटर्मिनेंट के ऊपर डिवाइड करते हैं बट हम स्वैप करते हैं इन पोजीशंस को और बाकियों के साथ साइन को चेंज कर देते हैं, तो ये होता है हमारे पास एक डिटर्मिनेंट, सॉरी इनवर्स। अब अगर आप गौर करें, अगर आप इनवर्स को, यानी कि अगर मैं दोबारा से अपना मेन मैट्रिक्स यहाँ पे लिखूं तो वो था हमारे पास फोर सेवन टू एंड सिक्स, ए हमारे पास ये था, और हमारे पास जो ए इनवर्स है वो है जनाब ये ऊपर वाला point six minus point seven minus point two and point four, ये हमारे पास आ गया मेन मैट्रिक्स। अब अगर हम इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं ना, ए और ए इनवर्स को, ये हमें एक आइडेंटिटी Matrix देगा टू बाई टू का, क्योंकि ये टू बाई टू का है तो हमारे पास इस तरीके से आइडेंटिटी Matrix आ जाएगा। आपने इस इक्वेशन को रिजॉल्व करना है खुद देख के मैट्रिक्स मल्टीप्लिकेशन के थ्रू। हम A multiplied by A inverse जब करते हैं, क्या ये हमारे पास एक आइडेंटिटी Matrix आता है या नहीं आता। सेम वही चीज़ है, अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखते हैं तब भी आपके पास इनवर्स में, वही Matrix आएगा, आइडेंटिटी Matrix, और अगर इनको डिफरेंट वे में मल्टीप्लाई करते हैं तब भी आएगा। एक आपने और चीज़ यहीं पे चेक करनी है, वो है कि क्या हम इनवर्स को अगर पहले लिखें तब भी हमारे पास आई आता है या नहीं आता, सिंपल, ठीक है। तो हमारे पास ये इक्वेशंस इस तरीके से बन जाती हैं। आइडेंटिटी Matrix और इनवर्स का लिंक किस तरीके से आपको समझ आ गई होगी, और आपको अब समझ आ गया होगा कि हमने किस तरीके से किसी चीज़ का इनवर्स फाइंड आउट करना होता है। I know this is not easy to understand कि इनवर्स हमारे पास किस तरीके से होता है, and that is why we have to work on it. Okay, तो ये इक्वेशन के अंदर ये जो है ना determinant, this is determinant of A, A का डिटर्मिनेंट है ये, ठीक है, ए इनवर्स का नहीं है, तो इस बात को याद रखिएगा। ओके जी, यहाँ तक आपको क्लियर हो गया। अब कुछ बातें आपके गोश गुजार करता हूँ कि डिटर्मिनेंट लेना क्यों है और कहाँ पे, सॉरी इनवर्स लेना क्यों है और कहाँ पे इसका यूज आता है। अब यहाँ पे इसके सामने मैं आपको पहले तो गोरे की डेफिनेशन दिखाता हूँ। If I can write down that here, let me see, नहीं ये मसला कर रही है। सो ओके, सो उसने यही लिखा हुआ है बेसिकली, आइडेंट हमारे पास जो ए इनवर्स है is denoted by A minus one, which when multiplied with A It gives us an I. Simply यही इसकी डेफिनेशन है आइडेंटिटी Matrix की, ठीक है। तो ये आपको यहाँ से, सॉरी, uh, इनवर्स की, Matrix के इनवर्स की, तो इनवर्स इस तरीके से आपके सामने आ जाता है। अब इनवर्स होता क्या है, इनवर्स क्या होता है मैं आपको वो बताता हूँ। हमारे पास डायगोनल इस तरीके से, for example not diagonal, two dimensional plane है, ठीक है। इस प्लेन के ऊपर आपको पता है जब भी मैं प्लेन बनाता हूँ तो I usually do something like this. अब ये हमारे पास एक प्लेन है, मैं बल्कि ग्राफ के ऊपर ही बनाता हूँ ताकि इजी बन जाए। ये हमारे पास एक प्लेन आ गया जनाबे वाला, ये आप सभी को नज़र आ रहा होगा प्लेन, ठीक है। हमारे पास ये आई था और ये जे हैट था, I hat and J hat, ठीक है। हमने क्या किया, हमने ये बोला था कि जब भी कोई ट्रांसफॉर्मेशन होती है तो हमारे पास क्या होता है, जो Matrix होता है वो उल्ट हो जाता है। फॉर एग्जांपल अगर इसकी मैं 90 डिग्री की रोटेशन करूं तो ये 90 डिग्री रोटेट कर जाएगा, something like, let me show you, something like, sorry, ये हमारे पास जो आई हैट है वो यहाँ पे आ जाएगा और जे हैट हमारा यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है, J hat and I hat. मैं सिर्फ थोड़ा सा आपको कॉन्सेप्ट समझाने की बात कर रहा हूँ। इनवर्स ये है कि कोई भी वेक्टर जब यहाँ पे होता है हमारे पास और ये हमारे पास बाद में यहाँ पे आ जाता है समथिंग लाइक this, अगर हमारे पास सिर्फ और सिर्फ इस तरीके से कोई चीज़ बताई गई हो और हमारे पास ट्रांसफॉर्मेशन का Matrix भी पड़ा हो कि पहले कुछ और था लेकिन फलां ट्रांसफॉर्मेशन लगने के बाद, यानी कि जो फलां ट्रांसफॉर्मेशन की मैं बात कर रहा हूँ that is zero minus one and one zero, ये 90 डिग्री रोटेशन की ट्रांसफॉर्मेशन लगने के बाद जो हमारे पास रिजल्ट आ रहा है, आया कि हम इस ट्रांसफॉर्मेशन को मद्देनज़र रखते हुए इस एक ट्रांसफॉर्मेशन का जब हम दोबारा से इनवर्स लेते हैं तो क्या हम वापस जा सकते हैं उसी पोजीशन पे? यानी कि इनवर्स का मतलब ये है कि इसी को एंटी क्लॉकवाइज हम 90 डिग्री पे रोटेट कर सकते हैं कि नहीं। तो इनवर्स क्या करता है, बेसिकली उसी चीज़ को वापस ले जाता है, ठीक है। और आइडेंटिटी Matrix अगर आप गौर करें तो ये one zero one zero, sorry zero one क्यों है, क्योंकि बेसिकली जब आप उसको, अ, यहाँ पे दोबारा से रोटेट करेंगे, यहाँ से रोटेट करेंगे और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे ना, इसका मतलब ये है कि जो काम यहाँ पे आई हैट जहाँ पे मूव किया था वहाँ पे वापस आ गया और जे हैट जहाँ पे मूव किया था वापस आ गया, यानी कि आपने पहले रोटेट किया फिर वापस आ गया, ठीक है। इसकी मिसाल मैं कैसे देता हूँ आपके सामने, ये मेरे पास let me सी अगर कोई चीज़ मिलती है, ठीक है, ये मेरे पास एक रैपर सा पड़ा हुआ है, मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से हमारे पास चीज़ें जो हैं वो काम करती हैं। ये मेरे पास एक रैपर है, ठीक है। मैंने क्या किया है, से फॉर एग्जांपल ये, ये बेसिकली इस तरीके से मेरे पास कोई चीज़ है, ठीक है। अब मैं करता हूँ इसको 90 डिग्री रोटेट, ये मैंने 90 डिग्री रोटेट कर दिया, ठीक है। और जब ये 90 डिग्री रोटेट किया, ये मेरे पास एक मैट्रिक्स की ट्रांसफॉर्मेशन आ गई कि पहले मेरी चीज़ यहाँ पे थी और मैट्रिक्स ने क्या किया, इसी पूरी एक डायमेंशन में इसको चेंज कर दिया 90 डिग्री। अब अगर मैं चाहता हूँ वापस जाना तो मैं इसका इन्वर्स ही लूंगा ना, यानी कि ये आगे गया, ये पीछे, to and fro, to fro, to fro. So this is how you, you can consider the matrix. एक ट्रांसफॉर्म हुई और उसका इन्वर्स जब लिया गया ये वापस आ गई। और इन्वर्स क्यों ज़रूरी है, इसकी रीज़न ये है कि ये जो इन्वर्स है ना, ये बहुत ज़्यादा जगहों पे हमें काम जो हेल्प करता है। ख़ास तौर पे जब हम कोई इक्वेशंस को रिजॉल्व कर रहे होते हैं, सिस्टम्स ऑफ इक्वेशंस की हम बात कर रहे होते हैं, linear algebra का एक ऐसा टूल है जो वेरिफिकेशन के तौर पे हमें समझ आता है। And there are many other application. से फॉर एग्जांपल रोबोटिक्स की बात हो रही है, आप अगर कोई काम कर लेते हैं ना तो उससे वापस जाने का भी तरीका आपको आना चाहिए। मिसाल के तौर पर अगर रोबोट ने हाथ नीचे कर लिया है तो ज़ाहिर बात है सारी ज़िंदगी रोबोट अगर ऐसे सीधे हाथ से रहेगा तो तो काम ख़राब है, रोबोट की केड़ा बांह टूटी है, अल्लाह माफ़ करे। तो समझ रहे हैं ना बात को कि वो बिल्कुल ठीक है, लेकिन उसकी पोजीशन हमने इन्वर्स भी देनी है कि आप गए वहाँ पे वापस भी आ सकें। यार जैसे आप कंट्रोल जी करके अंडू नहीं करते कोई भी कंप्यूटर ग्राफिक्स के अंदर चीज़ें, ये वही आप समझ लें कि आपने अगर रोटेट किया किसी इमेज को, आपको नहीं पसंद आया, कंट्रोल जी कर लें, यानी कि उसी ट्रांसफॉर्मेशन का इन्वर्स हो जाता है वो, ठीक है। वो पुरानी चीज़ जो हिस्ट्री के अंदर रहती है ना अक्सर औकात अंडू सिस्टम के अंदर, अगर लीनियरली हम बात करें तो ये बेसिकली आपकी ट्रांसफॉर्मेशन का इन्वर्स होता है, यानी कि आपके पास ये एक इंफॉर्मेशन के तौर पे स्टोर होता है जिसको आप अंडू कर सकते हैं, ठीक है। और ये कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है ये भी मैंने आपको बता दिया। एंड then conditions इसकी, अ, इन्वर्टिबिलिटी की काफ़ी हैं कि सारे के सारे मैट्रिक्स जो हैं वो इन्वर्ट नहीं हो सकते, ठीक है, सारे के सारे मैट्रिक्स नहीं हो सकते। द मैट्रिक्स, पहली बात मैं आपको बताता हूँ कि इसकी कंडीशंस क्या हैं, कि सिर्फ कौन से matrices जो हैं, कंडीशंस इसकी हैं, कौन कौन से matrices जो हैं वो इन्वर्स उनका लिया जा सकता है। पहली बात तो ये not all, not all matrices, सभी का नहीं लिया जा सकता इन्वर्स। रीजन क्या है? पहली रीजन ये है कि ओनली स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स का लिया जा सकता है इन्वर्स, ठीक है। उसकी रीजन ये है कि जब हमारे पास कोई टू डायमेंशन के अंदर चीज मौजूद है ना, टू बाय टू की फॉर एग्जांपल इस तरीके से, तब ही हमारे पास आइडेंटिटी मैट्रिक्स बनेगा, ठीक है। और आइडेंटिटी मैट्रिक्स को देखने के लिए जब हम इसको फ्लिप करते हैं और माइनस साइन लगाते हैं और डिटर्मिनेंट पे डिवाइड करते हैं, हमारे पास एक लीनियर इंफॉर्मेशन स्टोर्ड होती है, यानी कि आई और जे हैट इन दोनों में सेम किस्म के एलिमेंट्स हमारे पास छुपे हुए हैं। इसके बारे में हम और भी बात करेंगे, लेकिन अभी के लिए इतना याद रखें कि सिर्फ स्क्वेयर्ड मैट्रिक्स को ही हम कर सकते हैं। और एक बात, पहली बात तो ये कि सारे के सारे matrices नहीं हो सकते, दूसरी बात ओनली स्क्वेयर्ड हो सकते हैं। एक तीसरी इंपॉर्टेंट बात ये है डिटर्मिनेंट ज़ीरो नहीं होना चाहिए। द डिटर्मिनेंट ऑफ ए, जिसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं det A, it must not be equal to zero. अगर डिटर्मिनेंट ज़ीरो होगा ना तब हम कुछ नहीं कर सकते। इसकी मिसाल कैसे है? मिसाल के तौर पे अगर आप डिटर्मिनेंट ज़ीरो किसी चीज़ का आ जाता है तो बेसिकली उसमें कोई भी चीज़ चेंज नहीं आई, ना स्टार्ट में चेंज आई थी ना एंड में चेंज आई थी, ठीक है। So that is why we can not say कि इसके अंदर कोई भी चेंज आई है। डिटर्मिनेंट वन हो, वन होना और मतलब होता है, डिटर्मिनेंट ज़ीरो होना और मतलब होता है। ये वही चीज़ है जो मैंने कल आपको बताई थी कि आप एरिया काउंट करते हैं। अगर नीचे वाली साइड पे आ गया तो एरिया डिफरेंट होगा, दूसरी साइड पे आ गया एरिया डिफरेंट, तीसरी साइड पे आ गया एरिया डिफरेंट। अगर कोई भी चेंज नहीं आई उसके अंदर तो उसका डिटर्मिनेंट जो है वो ज़ीरो होता है। इसको जियोमेट्रिकली समझने के लिए मैं आपको और डिटेल में आने वाले दिनों के अंदर चीज़ें समझाने वाला हूँ when we are going into that. तो डिटर्मिनेंट ज़ीरो नहीं हो, ज़ीरो नहीं होना चाहिए। और अगर किसी एक मैट्रिक्स का, मतलब ए मैट्रिक्स है एक और इसका ए डिटर्मिनेंट ज़ीरो के इक्वल है ना, इसका एक स्पेसिफिक नाम भी है, इसको हम बोलते हैं सिंगुलर और डीजनरेट, ठीक है, सिंगुलर या डीजनरेट, लेट मी सी, डीजनरेट। मिसाल के तौर पे आपका सिंगुलर क्या होगा, जब आपका डिटर्मिनेंट जो है वो ज़ीरो होगा। इसको हम डीजनरेट मैट्रिक्स भी बोलते हैं, ठीक है। उसकी रीज़न क्या है? मिसाल के तौर पे अगर आपका ए मैट्रिक्स है और इसका डिटर्मिनेंट जो है वो बिल्कुल ज़ीरो हो जाता है तो इसका इन्वर्स आप ले ही नहीं सकते, A inverse can't be computed, ठीक है। तो जाहिर बात है ये सिंगुलर मैट्रिक्स है, यानी कि इसकी कोई और फॉर्म ही नहीं एग्जिस्ट करती, ठीक है। और इसी तरीके से इसको डीजनरेट मैट्रिक्स भी बोलते हैं। सो आपने क्या करना है, कोई एक ऐसा मैट्रिक्स अब ढूंढना है जो सिंगुलर हो, एग्जाम्पल ऑफ सिंगुलर मैट्रिक्स, और उसका डिटर्मिनेंट काउंट करना है, ठीक है, डिटर्मिनेंट जिसका ज़ीरो हो, ठीक है, ये वाला देखना है और फिर देखना है कि उसका क्या हमारे पास ए इनवर्स ले सकते हैं या नहीं ले सकते, ठीक है। Okay, and then what else I want to say, इससे अलावा एक पॉइंट है, just give me one second, मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ।
लेट्स सी, ये मेरे पास एक मैट्रिक्स है, ठीक है, इसको मैं बताता हूँ वन टू टू एंड फोर। तो इसका डिटर्मिनेंट क्या है मुझे बताएगा कोई? One multiplied by four minus two multiplied by two, ये आ जाता है फोर माइनस फोर कितना हो गया, ज़ीरो, फोर माइनस फोर। अब इसका इन्वर्स लेके देखते हैं, डिटर्मिनेंट ज़ीरो है, इसका इन्वर्स क्या होगा? मैं अभी आपको समझाता हूँ कि जिसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो हो उसका इन्वर्स क्यों नहीं आता। हमने रूल पढ़ा है कि ए का इन्वर्स क्या होता है, वन ओवर डिटर्मिनेंट, ठीक है, मल्टीप्लाइड बाय इन दोनों को हमने करना है स्वैप, फोर एंड वन, और इन दोनों के साइन बदलने, माइनस टू माइनस टू। अब मुझे ज़रा इसको रिजॉल्व करके दिखाएं कि ये किस तरीके से रिजॉल्व होगा। समझ रहे हैं ना बात को? क्या हमारे पास यहाँ पे कोई आंसर आ सकता है इसका, क्योंकि इसका डिटर्मिनेंट ज़ीरो है? नहीं आ सकता। ये पॉसिबल ही नहीं है कि इसका कोई ऐसा इन्वर्स बने जो हमारे पास कोई आंसर ले आए, ठीक है। इस वजह से जब भी आप देखें, सबसे पहले आपने देखना है कि इसका डिटर्मिनेंट क्या है, और डिटर्मिनेंट देखने के बाद आपने अंदाज़ा लगाना है अच्छा इसको हम कंप्यूट नहीं कर सकते या कर सकते हैं। And this was about the inverse of matrices. Inverse बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, कहाँ कहाँ पे यूज़ होता है मैंने पहले भी आपको बताया। अब हम आगे मूव करने वाले हैं आहिस्ता आहिस्ता और, और भी चीज़ों को डिटेल में देखने वाले हैं। होपफुली आपको समझ आ गई होगी।